रियल और ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको नया अपडेट मिलता रहे। कि इस वीडियो में बात करते हैं एक ऐसी बीमारी जिसमें कि पेशाब जब पास करते हैं तो अंतिम के दो चार बूंद जब पास होती हैं तो भयानक तेज़ दर्द होता है। तो उसी की कौन सी दवाएं हैं और कौन से इंडिकेशन है और किस तरह से लिया जाए। तो देखिए जो यूरिया है ना वो लीवर में बनती है और किडनी उसको फिल्टर करती है और फिल्टर करने के दौरान जो मटेरियल बनता है उसी को यूरिन बोलते हैं। तो देखिए यूरिया लीवर में बनती है। सबकी धारणाएं होती है कि यूरिया जो है किडनी में बनती है, ऐसा नहीं है। पेशाब करने के अंत में भयानक रूप से तेज़ दर्द होता है ना, तो इसका जो लोकेशन है वो किडनी, यूरेटर, ब्लैडर और यूरेथ्रा में से कहीं होगा। तो इस वीडियो में तीन सुपर होम्योपैथिक दवाइयां हैं जो कि severe pain at the end of urination के लिए काफ़ी कारगर हैं और समस्या से निजात दिला सकती हैं। तो देखिए जो इंडिकेशन है उसके बेसिस पर होम्योपैथिक दवाएं सेलेक्ट की जाती हैं। तो हर एक होम्योपैथिक दवा के अपने एक प्रॉपर इंडिकेशन होते हैं। तो देखिए सिम्टम्स यही है, severe cutting pain in urethra at the end of urination, यानी UrinationCutting के अंत में, मतलब पेशाब करने के अंत में जब दो चार ड्रॉप पास होती है उस समय सीवियर कटिंग पेन होता है कि जैसे कि लास्ट वाला ड्रॉप छिलते हुए निकल रहा है। तो पहली दवा है बारबेरिस वल्गैरिस, सुपर दवा है। तो इंडिकेशन है stitching cutting pain from left kidney following course of ureter into bladder and urethra. तो बारबेरिस वल्गैरिस का जो इंडिकेशन है वो लेफ्ट किडनी से यूरेटर द्वारा होते हुए ब्लैडर में पहुंचता है और उससे यूरेथ्रा तक पेन इस तरह से ट्रांसफर होता हुआ दिखता है, महसूस होता है। Transparent ready और jelly like sediment, pain increases on movement. जब आप थोड़ी सी गति करते हैं तो पेन और बढ़ जाता है। तो ये बारबेरिस वल्गैरिस के इंडिकेशन हैं। ले कैसे, पंद्रह ड्रॉप एक कप पानी में डालने और उसको तीन टाइम पिएं, खाली पेट दवा पीनी है। इस तरह से जो लेफ्ट साइड किडनी से पेन होता हुआ पूरा यूरेथ्रा के अंत में जो पेन करता है उन सब के लिए बारबेरिस वल्गैरिस बहुत अच्छी तरीके से काम करती है। और दूसरी दवा है एसिड नाइट्रिकम थर्टी पावर की। इसका इंडिकेशन है scanty dark brown strong smelling like horse urine, cold when it passes. इसका इंडिकेशन है कि बहुत तेज स्मेल आती है यूरिन में, घोड़े के मूत्र जैसे स्मेल आती है। A urine turbid looks like the remains of cider barrel.
तो यूरिन जो है धुंधला हो जाता है और जैसे सेब का सिरका जैसा होता है ना, उस तरह से सेडिमेंट भी डिपॉजिट हो जाते हैं, मटेरियल डिपॉजिट हो जाते हैं उसमें जब यूरिन पास करते हैं उसके दो चार मिनट के अंतराल पे। लेना कैसे है इसको? Two drop directly on tongue empty stomach, दो बूंद सीधे जीभ पर लेना है और खाली पेट लेना है। तो दूसरी दवा एसिडम नाइट्रिकम का आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए जो इंडिकेशन है उसी के बेसिस पर दवा लें। तीसरी दवा है sarsaparilla Q, severe almost unbearable pain at the conclusion of urination. जब यूरिन पास करते हैं तो सीवियर अनबियरेबल पेन होता है, तो इसका इंडिकेशन यही है। और ये बेसिकली यूरिन ड्रिबल्स ना, जब यूरिन एक एक बूंद बूंद जैसे पास होता है व्हाइल सिटिंग, जब बैठ के करते हैं तो, लेकिन जब स्टैंड खड़े होकर जब करते हैं यूरिन तो फ्रिक्वेंटली फ्रीली पास होता है। तो ये इसका इंडिकेशन है सरसापारिला का कि नहीं रुक रुक के पास होता है जब आप बैठ के पेशाब करते हैं और खड़े होके करते हैं तो आराम से फ्लो कर जाता है। Sand in urine, child screams before and while passing urine. छोटा बच्चा पेशाब करने से पहले और पेशाब करते समय रोने जैसा लगता है। तो ये सब इंडिकेशन है सरसापारिला के। तो इसका जो पंद्रह ड्रॉप एक कप पानी में तीन टाइम लें, एम्प्टी स्टमक लें। तो ये सब इंडिकेशन के बेसिस पर आप दवा लें अपने हिसाब से और आपकी समस्या में निजात मिलेगा। तो इस तरह से आपने पूरा वीडियो देखा। होली की शुभकामनाएं। आज होली है।